हेलो फ्रेंड, कैसे हो? मेरे चैनल फिर से आपका स्वागत है। जैसा कि गाइस मैंने दो दिन पहले आपको वीडियो अपलोड करके बताया था कि Poco M4 Pro और Redmi Note 11s device के लिए नया अपडेट आने वाला है, जो कि इस वीक के एंड तक आपको देखने को मिल जाएगा। और सो फाइनली गाइस इस डिवाइस को एक नया अपडेट देखने को मिल चुका है। वर्जन गाइस मैंने फोर बताया था, लेकिन यहाँ पर थ्री ही आया है, मतलब जो स्टेप चल रहा है उसी तरीके से है। तो यहाँ पर देखिए गाइस जो वर्जन है वो Miui 13.0.3.0 का, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि नवंबर का सिक्योरिटी पैच आपको देखने को मिलेगा। तो देखिए यहाँ पर नवंबर का सिक्योरिटी पैच देखने को मिला है। अपडेट के साइज़ की बात करूँ तो यहाँ पर लगभग पाँच सौ नब्बे एम बी के आसपास का आपको अपडेट देखने को मिलता है। गाइस वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, बहुत दिनों से मैं ये कहने की कोशिश कर रहा था, लेकिन यार यदि आपने वीडियो पे क्लिक किया ना तो प्लीज़ दो मिनट का टाइम निकाल कर ज़रूर से देख लेना, क्योंकि यार हम लोग है ना मेहनत करते हैं, हर बार हर एक डिवाइस में इन्वेस्ट करते हैं, कोई भी डिवाइस पे अपडेट हो उससे उसको सबसे पहले आप लोगों तक तो पहुंचाने की कोशिश करते हैं, कोई बग हो तो कंपनी तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं, कोई भी प्रॉब्लम हो तो उसमें आप लोगों के साथ हमेशा खड़े रहते हैं, चाहे वो Redmi Note 10 का कैमरा डेड हो या उससे पहले कितनी भी सेटिंग या यूआई के अपडेट्स हो। लेकिन गाइस आप लोगों का जो सपोर्ट है ना वो उस तरीके का हमें देखने को नहीं मिला है। हमारे साठ हज़ार सब्सक्राइबर है, लेकिन मैं वेट करता रहता हूँ कि हमारा जो वीडियो है वो सौ व्यूज़ कब क्रॉस करेगा, और उसके अंदर भी भाई नोटिफिकेशन केवल दस या बीस व्यूज़ ही आते हैं। तो यार प्लीज़ चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिए एंड साथ में गाइस वीडियो को रेगुलरली ज़रूर देखा करो, हर एक डिवाइस के अपडेट से रिलेटिव सारे वीडियो आपको इस चैनल पे देखने को मिलते हैं, तो प्लीज़ यार वीडियो को ज़रूर से देखा करो। और इस टाइम मुझे आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है, तो प्लीज़ यार सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। सो दो मिनट आपका टाइम लिए, उम्मीद है आप लोग मेरी बातों से ज़रूर से सहमत होंगे। सो यहाँ पर इसके बात करें अपडेट की, तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके का साइज़ है, नवंबर का सिक्योरिटी पैच है। अभी बात करते गए ये update public rolling out start कब होगा, क्योंकि अभी जो ये अपडेट है गाइस बीटा के अंदर रोल आउट किया गया। सिंपल सा मेथड है कि पहले अपडेट बीटा के अंदर आता है, तो ये बीटा के अंदर इसकी रोलिंग आउट गई है, तो लगभग सात दिनों के अंदर अंदर ये जो अपडेट है इस समय इंडिया के अंदर पब्लिक ही देखने को मिल जाएगा। अभी मेरे पास भी ये अपडेट नहीं है, क्योंकि गाइस ये जो डिवाइस है मैंने अभी रिसेंटली बाई किया था, और हुआ यूँ था कि इसकी जो Miui 13 का जो पेज था वो अप्लाई करने का बीटा का, वो अभी वर्क तो करता है लेकिन लास्ट में जाकर एरर आ जाता है और बीटा रोम के लिए सेलेक्ट नहीं हो पाती आईडी, तो इस वजह से ये बीटा वाली आईडी नहीं है। यहाँ पर मैं चेक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए नो अपडेट अवेलेबल बता रहा है, लेकिन बहुत ही जल्द हमें देखने को मिल जाएगा। बात करते हैं, कुछ लोगों का ये क्वेश्चन होता है कि कब तक हम इसको अपडेट कर सकते हैं या नहीं कर सकते, तो इसके लिए मैं बता देता हूँ कि इसके अंदर मीडियाटेक का प्रोसेसर है, तो मीडियाटेक का प्रोसेसर किसी भी डिवाइस के अंदर क्यों ना लगाओ, उसको यदि आप बाईपास करने की कोशिश करते हो सिक्योरिटी को, तो वो ईजिली बाईपास नहीं होती है, उसके लिए पीसी की ज़रूरत होती है। तो आप प्लीज़ इसको टेस्ट मत करना, क्योंकि डिवाइस डेड होने के बहुत ही ज़्यादा चांसेस रहते हैं। सो ये था गाइस छोटा सा वीडियो, उम्मीद है आपको जरूर पसंद आएगा और आप लोग आज से मुझे जरूर से सपोर्ट करना शुरू करोगे। अब मैं मिलता हूँ गाइस आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, अपना ख्याल रखिए।